इस वीडियो में जो हम मैच कवर करेंगे वो होगा नेशंस लीग का फुटबॉल का मैच, जो आज खेला जाएगा तुर्की और वेल्स के बीच में। तो दोनों टीम में से आज के इस मैच में कौन सी टीम एक स्ट्रॉन्ग टीम और कौन सी टीम एक वीक टीम है, इस टॉपिक पर हम डिटेल्स में चर्चा करेंगे। और यह टॉपिक भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है कि कौन सी टीम इस मैच को जीतेगी और कितने गोल करके आज इस मैच को जीतेगी और किन ग्यारह प्लेयर्स को आज के मैच में लेकर चलना है और उन्हीं ग्यारह प्लेयर में से किस प्लेयर को कप्तान और किस प्लेयर को वाइस कप्तान बनाना है। ये जो सारी इन्फॉर्मेशन है वो आपको इसी वीडियो में स्टेप बाय स्टेप दी जाएंगी। बस आप वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखें। ओके, तो अब हम टीम न्यूज़ के बारे में बात करते हैं। दोनों टीम की तरफ से कुछ ऐसे प्लेयर्स हैं जिनका सिलेक्शन काफ़ी हाई है, लेकिन इस मैच में वो प्लेयर नहीं खेलेंगे। सबसे पहले तुर्की की ओर से देख सकते हो यहाँ से कुटुकू इस मैच में बैक इंजरी के कारण इस मैच में बाहर रहेगा। सोइंसु है जो इस मैच में नहीं खेलेगा और यहाँ पर गुई है ये भी नहीं खेलेगा और यहाँ से कादी ओगलू ये भी नहीं खेलेगा। तो तुर्की की तरफ से सिर्फ एक बड़ी इंजरी न्यूज़ है, वो यहाँ सोइंसु, तो जो इस टीम का सेंटर बैक है, तो थोड़ा सा डिफेंस मजबूत बनता है इससे। लेकिन कोई बात ना, तुर्की के पास बैकअप में बहुत सारे प्लेयर्स हैं तो वो एडजस्ट कर लेंगे। लेकिन वेल्स की ओर से जो इस टीम का मूरे है, एज ए स्ट्राइकर खेलता, बहुत अटैकिंग प्लेयर है, अगर ये नहीं खेलेगा तो वेल्स का अटैक थोड़ा सा डाउन पड़ जाएगा। और यहाँ से ब्रेड ब्रॉड हेड है और यहाँ से बर्न्स है जो लास्ट मैच में खेला था, इस मैच में नहीं खेलेगा, डाउटफुल है, खेल भी सकता है लेकिन चांस are less. तो दोनों टीम की तरफ से कुछ ऐसे प्लेयर्स हैं जो इस मैच में नहीं खेलने वाले। ओके, तो अब हम बात करते हैं दोनों टीम के हेड टू हेड मैचेस के बारे में। तो दोस्त, अब तक इन दोनों टीम के बीच में लास्ट के चार हेड टू हेड मैच खेले जा चुके हैं और चार में से एक मैच तुर्की की टीम ने जीता है, दो मैच ड्रॉ खेले हैं, सिर्फ एक मैच में हार का सामना किया है। Attack wise one zero point eight के एवरेज से तुर्की वेल्स के सामने गोल स्कोर करती है और डिफेंस वाइज भी जीरो पॉइंट एट के एवरेज से पर मैच में गोल कंसीड करती है। तो कहना का सीधा सा मतलब है, जब भी दोनों टीम आमने सामने खेलती हैं, अधिकतर मैच में दोनों टीम ड्रॉ का सामना करती हैं और दोनों टीम ने अब तक एक एक मैच खेला है, मतलब फिफ्टी फिफ्टी रिजल्ट हमें देखने को मिलता है। अब जो लास्ट मैच हुआ था इन्हीं दोनों टीम के बीच में दो हज़ार चौबीस में ही हुआ था, उस मैच को दोनों टीम ने डिफेंसिव ड्रॉ खेला, लेकिन वो मैच वेल्स के होम ग्राउंड में खेला गया था। लेकिन आज तुर्की अपने होम ग्राउंड में ये मैच खेलेगी, तो क्या पता तुर्की अच्छा कमबैक कर ले। उससे पिछले मुकाबले दोनों टीम के बीच में अगेन मैच खेला गया था, उस मैच को भी दोनों टीम ने अटैकिंग ड्रॉ खेला, मतलब दोनों टीम से बराबर से गोल आए, डिफेंस वाइज भी गोल कंसीड किए गए। और एक मैच तुर्की ने दो हज़ार तेईस में अपने होम ग्राउंड में इसी टीम के सामने टू जीरो से जीता है। क्या पता आज इस प्रकार का फिर से रिजल्ट हमें देखने को मिले। उससे पिछले मुकाबला दो हज़ार इक्कीस में हुआ था, उस मैच को वेल्स ने टू जीरो से जीता है। तुर्की उसी मैच को हार गई थी अपने भी होम ग्राउंड में, तो ऐसा भी हो सकता है। तो दोस्त, तो दोस्त जब भी दोनों टीमें आमने सामने खेलती हैं अब तक रिजल्ट हमें दोनों टीम की ओर से फिफ्टी फिफ्टी देखने को मिलता है। तो अब बात यह आती है कि मैच का प्रेडिक्शन क्या होगा, मतलब कौन सी टीम इस मैच में कितने गोल करके जीतेगी। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं, आज के मैच में तुर्की की टीम एक होम टीम होने वाली है और वेल्स की टीम इस मैच में एक अवे टीम रहने वाली है। जो टीम होम में खेलती है उसके पास काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज रहते हैं फुटबॉल में, तो कहीं ना कहीं ज़्यादा चांसेस बनेंगे। और याद दिला दूं, तुर्की फीफा वर्ल्ड रैंकिंग के अनुसार फिलहाल टाइम पर ट्वेंटी सिक्स पोजीशन पर है और वेल्स फीफा वर्ल्ड रैंकिंग के अनुसार फिलहाल टाइम पर ट्वेंटी नाइन्थ पोजीशन पर है। तो दोनों टीम की पोजीशन में भी हल्का सा डिफरेंस है, फिर भी आपको तुर्की की टीम एक बेटर टीम देखने को मिलेगी as compare to Wales. Okay, तो अब बात ये आती है कि मैच का प्रेडिक्शन क्या होगा, मतलब कौन सी टीम इस मैच में कितने गोल करके जीतेगी। देखो आज का मैच तुर्की के होम ग्राउंड में, तो मुझे लगता है कि जिस तरह लास्ट मैच वेल्स के अगेंस्ट तुर्की खेली थी, बहुत अटैकिंग खेली थी, तो गोल आना था लेकिन नहीं आया। लेकिन आज के मैच में दो गोल की मुझे पूरी उम्मीद है तुर्की की ओर से। हो सकता है कि वेल्स की ओर से एक गोल आ जाए, क्योंकि वेल्स के पास भी अच्छे प्लेयर्स हैं जो इस मैच में गोल कर सकते हैं। तो इसलिए मेरा जो प्रेडिक्शन है इस मैच को लेकर वो है टू वन, और टू वन के प्रेडिक्शन के अनुसार इस मैच में हम अपनी फैंटेसी की टीम बनाएंगे। अब टीम में कौन कौन से प्लेयर को लेकर चलना है, किस प्लेयर को कैप्टन देना है, किस प्लेयर को वाइस कैप्टन देना है, ये सारी जानकारी अब आपको दोनों टीम की जो पॉसिबल लाइनअप है, जो प्लेयर का स्टेट्स है, उसके बेस पर आपको दी जाएगी। तो चलिए लाइनअप देखते हैं। तो सबसे पहले तुर्की की ओर से स्टार्ट करते हैं, जो इस मैच में होम टीम है। होम टीम फोर टू थ्री वन के फॉर्मेशन से प्लेइंग इलेवन में खेलती है। हर एक प्लेयर का जो स्टेट्स है वो यहाँ पर मैंने मेंशन भी किया हुआ है। एग्जाम्पल के लिए करीम अख्तर गोकलू टीम के लिए चार मैच खेल चुका है और चार में से तीन बार मैच स्टार्ट कर चुका है और उन सभी मैचेस में एटलीस्ट 90 टू 95 मिनट के बीच में खेलता भी है और अब तक टीम के लिए चार गोल कर चुका है, एक असिस्ट भी निकाल चुका है। तो इसी प्रकार आप यहाँ से हर एक प्लेयर का स्टेट्स चेक कर सकते हैं कि कौन सा प्लेयर है जो गोल भी मारता है, असिस्ट भी निकालता है और कौन सा प्लेयर है जो 90 मिनट खेलने का ज़्यादा एवरेज रखता है। तो यहाँ पर आप हर एक प्लेयर्स का स्टेट्स चेक कर सकते हो। लेकिन अब हम लाइनअप के अनुसार प्लेयर को कैसे सेलेक्ट करें वो आपको मैं अब इन्फॉर्मेशन दूंगा। देखो गोल कीपिंग सेक्शन में इस टीम की ओर से साकिर देखने मिलेगा, आपको चाहे इन्हें ट्राई कर लेना ग्रैंड लीग में। मैं स्मॉल लीग में तो इनको ज़्यादा सजेस्ट करूंगा नहीं, ओके। ग्रैंड लीग में यूज कर सकते हो, बल्कि स्मॉल लीग में तो हमें वेल्स का ही गोलकीपर यूज करना है। अब हम बात करें डिफेंस में से, देखो कादी ओगलू खेलेगा नहीं, इसके जगह पर मुझे लगता है कि इसके पास और प्लेयर हैं जैसे कान अयान है, वो भी स्टार्ट कर सकता है और यहाँ से चांसेस उसी के ज़्यादा हैं, ओके। बात करें यहाँ से बारडेकी और यहाँ से डेमिरल और यहाँ से सेलिक, ये तीनों प्लेयर्स काफ़ी शानदार हैं और मुझे लगता है कि तुर्की की ओर से अच्छे खासे इंटरसेप्शन टेकल निकल कर आते हैं, तो इनके डिफेंडर को हमें ज़्यादा सजेस्ट करना चाहिए। तो इसलिए मैं इन तीनों डिफेंडर को अपनी फैंटेसी की टीम में लेकर गया हूँ, ओके।
अब हम बात करें दो डिफेंसिव मिडफील्डर हाकन जो इस टीम की तरफ से पहली फर्स्ट चॉइस पेनल्टी टेकर है, इस टीम का कैप्टन भी है, हर मैच में नब्बे मिनट भी खेलता है, गोल का भी चांस रहता है, असिस्ट का भी चांस रहता है, तो इनको हम टीम में रखेंगे। विदाउट गोल अच्छा खासा पॉइंट देता है। कोको को मैं अभी के लिए नहीं ले पाऊंगा, लेकिन प्लेयर बहुत शानदार है। फैंटेसी के नज़रिए से अगर देखा जाए तो ये वो प्लेयर है जो विदाउट गोल पॉइंट देता है, गोल असिस्ट का कम चांस रखता है, लेकिन कभी कभी कर भी देता है। ओके, अब तक एक भी गोल एक भी असिस्ट चार मैच में इसका नहीं आया है। अगर आपको रखना है कि ऐसा प्लेयर चाहिए जो बिना गोल के पंद्रह बीस से पॉइंट के बीच में दे जाए, तो यहाँ से कॉक को एक बेटर ऑप्शन है। ओके, अब हम बात करें यहाँ से अटैकिंग प्लेयर में, यिल्डिज काफ़ी यंग और बेहतरीन प्लेयर है, अच्छे क्लब के लिए भी खेलता है फिलहाल टाइम पर, तो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर इनको मैं सजेस्ट करूंगा। Arda Guler one of the best club in the world Real Madrid की ओर से एज ए नंबर टेन भी खेलता है, विंग के तौर पर भी खेलता है, एक बेहतरीन ऑप्शन है और वहां पर भी इसने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखाया है। और अर्दा गुलेर जब से तुर्की टीम में शामिल हुआ है, इसने यहाँ पर भी काफ़ी शानदार धमाका मचाया हुआ है। अब तक एक गोल एक असिस्ट निकाल चुका है। इरफान कह काहविच इस टीम की तरफ से ये भी बहुत अच्छा प्लेयर, लेकिन ये थोड़ा सा ना आपको राइट साइड में देखने मिलेगा और राइट साइड से गोल का असिस्ट का चांस कम रहता है, यहाँ तक कि इंटरसेप्शन और की पास के ज़्यादा चांस रहते हैं। 90 मिनट खेलेगा तो 15-20 पॉइंट दे जाएगा, गोल का चांस और असिस्ट का चांस फिर भी इसके बने रहेंगे, लेकिन इतना कंट्रीब्यूशन इस पोजीशन से आता नहीं है। मोहम्मद करीम अख्तर गोकलू जो इस टीम का एज ए स्ट्राइकर खेलेगा और हर मैच में इसने गोल में असिस्ट में कंट्रीब्यूशन किया है, चार गोल एक असिस्ट अब तक निकाल चुका है, तो मैं इनको भी सजेस्ट करूंगा जो अब तक फॉर्म में काफ़ी शानदार है। ओके, तो दोस्तों अगर यही लाइनअप रही तो हमें इस टीम की तरफ से मैक्सिमम प्लेयर ले लें। सबसे पहले गोल यहाँ से ये तीन डिफेंडर लेके चलें, प्लस में एक डिफेंस मिडफील्डर अर्दा गुलेर और यहाँ से यिल्डिज और यहाँ से करीम अख्तर गोकलू, ये छः सात प्लेयर मैं अपनी फैंटेसी की टीम में लेकर जाऊंगा। देखो ये तो खेलेगा नहीं और यहाँ से गोलकीपर लेना नहीं है, कोक के बारे में मैंने बता दिया अभी तक इतना अच्छा सा कंट्रीब्यूशन नहीं आ रहा। और इरफान कैनहोई को आप grand league plus mini grand league use कर लेना, स्मॉल लीग में इनको अभी के लिए सजेस्ट नहीं कर पा रहा हूँ। ओके, बाकी आपके सामने हर एक प्लेयर का स्टेट्स है, आप चेक कर लेना। तो चलिए अब सामने वाली टीम की लाइनअप देखते हैं। वेल्स की लाइनअप आज के मैच में कुछ इस प्रकार की रहेगी और ये टीम फोर टू थ्री वन के फॉर्मेशन से प्लेइंग इलेवन में भी खेलती है और हर एक प्लेयर का स्टेट्स मैंने यहाँ पर मेंशन भी किया हुआ है। एग्जाम्पल के लिए मैं फिर से बता दूं, हैरी विल्सन टीम के लिए चार मैच खेल चुका है, चार के चार मैच में स्टार्ट कर चुका है। अगर एवरेज निकाला जाए ना पर मैच में, ये कम से कम अस्सी और नब्बे मिनट के बीच में खेलता है और तीन गोल कर चुका है, एक असिस्ट निकाल चुका है। तो आप ऐसे प्लेयर्स को सेलेक्ट कर सकते हो स्टेट्स को देखकर। ओके, बाकी आपके सामने हर एक प्लेयर का स्टेट्स ऑलरेडी मेंशन किया हुआ है। अब हम लाइनअप के अनुसार बात करेंगे।
डार्लो एज ए गोलकीपर रहेगा और मुझे लगता है कि तुर्की की टीम बहुत अटैकिंग खेलती है, तो उसके हिसाब से इसके पास ज़्यादा मौका रहेंगे गोल सेव करने के। और लास्ट मैच में भी तुर्की के अगेंस्ट में इसने काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस किया था, तो मैं उम्मीद करता हूँ आज भी ऐसा ही मौका मिले, तो इनको हम इसलिए लेके जाएंगे। बात करें डिफेंस में से निको विलियम्स, मैं हमेशा चाहे अर्जेंटीना की टीम हो चाहे ब्राज़ील की टीम हो, मैं विलियम्स को कभी भी ड्रॉप नहीं करता, क्योंकि ये ऐसा प्लेयर है जो विद आउट गोल पॉइंट भी अच्छा खासा देता है और गोल में भी असिस्ट में असिस्ट में भी कंट्रीब्यूशन दे जाता है और क्लब लेवल पर भी इसका परफॉर्मेंस अच्छा आता है। अगर आपने प्रीमियर लीग खेला होगा तो अच्छा परफॉर्मेंस है, तो इनको मैं लेकर चलता हूँ। रोडोन और यहाँ से कबांगो, ये दो सेंटर बैक रहेंगे, पासेस से अच्छा खासा पॉइंट दे सकते हैं। मुझे नहीं लगता कि इनका इंटरसेप्शन टैकल में इतना कंट्रीब्यूशन रहेगा। बात करें बेन डेविस, वैसे ऑब्वियसली ये टॉटनहम का एज ए सेंटर बैक भी है, लेकिन इसको अब फुल बैक में रखा गया है नेशनल टीम में, क्योंकि कुछ प्लेयर के इंजरी के कारण इसको इसकी पोजीशन को चेंज कर दिया गया है। लेकिन इस टीम का कैप्टन भी अगर हो सके तो आप यहाँ से ले लेना, मुझे नहीं लगता कि इतना ज़्यादा इसका कंट्रीब्यूशन आएगा। मुझे लगता है कि निको विलियम्स जो काफ़ी एडवांस अटैकिंग खेलता है, तो मैं इनको लेकर जाऊंगा। ओके, बाकी इस टीम के ज़्यादा डिफेंडर मैं अपनी टीम में लेकर भी नहीं जाऊँगा। अगर आपको लगता है कि आज भी मैच एक लो स्कोरिंग जाएगा, then you can maximum player in defence section. Okay, अब हम बात करें डिफेंसिव मिडफील्डर, यहाँ से हैरी विल्सन जो इस टीम की तरफ से first choice penalty taker plus top highest goal taker plus ninety minute भी खेलता है, तो इनको लेकर इसलिए चलेंगे। हम बात करें यहाँ से सिहान के बारे में, सिहान को इतना ज़्यादा नेशनल टीम में मौका मिला नहीं है। जब भी इसको मौका मिला है मैंने देखा है कि ये एक मैच खेला है और उस मैच में नब्बे मिनट खेला था और बिना गोल के भी अच्छा पॉइंट दिए थे इसने। यहाँ तक कि अच्छा पॉइंट का मतलब ये है कि बीस या तेईस पॉइंट दिए थे लास्ट मैच में। आपको अगर लेना है तो ऐसे प्लेयर तो आप यहाँ से सिहान को ट्राई कर सकते हो, लेकिन मैं इनको भी नहीं ले पाऊंगा क्योंकि मुझे अटैकर प्लेयर लेना है। यहाँ से ब्रूक्स है, ब्रूक्स को मौका मिलेगा। वैसे तो पोजीशन के अनुसार देखा जाए तो शानदार पोजीशन है, लेकिन इस पोजीशन से अगर गोल आते हैं तो बहुत कम चांस रहता है कि हैरी जो मैरिस और बर्न्स की पोजीशन से गोल आए, क्योंकि मैंने मैक्सिमम टाइम देखा है यहाँ से बहुत कम गोल आते हैं। तो इसलिए अगर आपको रखना है तो रख लेना, क्योंकि ये ऐसा प्लेयर जो इस मैच में 90 मिनट भी खेलेगा। कूलेन के बारे में बात की जाए तो कूलेन 90 मिनट नहीं खेलेगा, तो इसलिए मैं इनको सजेस्ट नहीं करूंगा। अब तक देख सकते हो यहाँ से लियाम कूलन ने दो मैच खेला, एक मैच में स्टार्ट का अगर एवरेज निकाला जाए तो ये फिफ्टी फिफ्टी प्लस मिनट खेला है। ओके, तो मैं इनको सजेस्ट नहीं करूँगा। बुर्न्स का खेलने का चांस आज काफ़ी कम है, तो रिप्लेस में मुझे लगता है कि मौका मिलेगा ब्रेनन जोहनसन को। अगर जोहनसन खेलता है तो इस टीम की तरफ से वो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन प्लेयर है, टॉटनहम के लिए भी रिसेंटली काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखाया है। लेकिन हैरिस का चांस ज़्यादा है, एज ए स्ट्राइकर खेलेगा और स्ट्राइकर का ज़्यादा चांस रहता है गोल आने का। ओके, तो इसलिए मैं अपनी टीम में हैरिस को लेकर चला हूँ। सिलेक्शन ओनली टू परसेंट भी नहीं है, लेकिन इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकता है आज के मैच में, तो इसलिए मैं इनको लेकर जाऊंगा। बाकी आपके सामने प्लेयर का स्टेट्स है, आप चेक कर लेना। फिर से एक बार बता देता हूँ, यहाँ से जो प्लेयर चार हैं जिनको लेकर चलना है आज के मैच में, यहाँ से डार्लो है, निको विलियम्स है और हैरिस है, और मैं मैक्स नेक्स्ट प्लेयर हैरी विल्सन को लेकर जाऊंगा। बाकी आपके सामने सभी प्लेयर का स्टेट्स है, आप चेक कर लेना। तो हमने दोनों टीम के लाइनअप को बहुत अच्छे से एनालिसिस किया है और प्लेयर को सेलेक्ट भी किया है। अब उन्हीं प्लेयर्स को हमें अपनी टीम में लेना है। अब चलिए टीम देखते हैं। इस मैच की जो मैंने टीम बनाई है वो कुछ इस प्रकार है। अब इस टीम में चेंजेस तो होंगे लेकिन आफ्टर लाइनअप होंगे, क्योंकि कुछ ना कुछ चेंजेस तो लाइनअप में आते ही हैं। तो मैंने अभी के लिए हाकन को कैप्टन इसलिए रखा है दोस्त क्योंकि ये इस टीम की तरफ से पेनल्टी लेता है और पेनल्टी तुर्की की टीम काफ़ी ज़्यादा विन करती है। तो मैं कैप्टन इन्हीं को लेकर चला हूँ। वाइस कैप्टन अभी के लिए मैं अर्दर गुलेर को पिक कर चला हूँ, जिसका फॉर्म भी काफ़ी शानदार है। आप चाहे तो करीम अख्तर गोकुल को ट्राई कर सकते हो अपनी टीम में, ओके। और यहाँ से मैंने यिल्डिज को भी लेकर गया हूँ। बाकी आपके सामने हर एक प्लेयर है, यहाँ से विल्सन को ट्राई कर सकते हो। विल्सन के साथ साथ आप यहाँ से हैरिस को भी ट्राई कर सकते हो। तो जो भी चेंजेस होंगे वो अपडेट मिलेंगे आपको इस मैच की फाइनल टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम चैनल का लिंक है इसी वीडियो का टॉप कमेंट में। वीडियो का अगर आप डिस्क्रिप्शन भी चेक करोगे तो वहाँ पर भी इस टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स ज़रूर बताएं, और आपका अकॉर्डिंग इस मैच में क्या तुर्की जीत पाएगी या आप बता देना। वेल्स की टीम क्या गोल स्कोर करेगी, ये आपने अब तक वीडियो में एनालिसिस देखा है और हर चीज़ आपने अच्छे से समझी है, तो आपका अनुमान क्या कहता है वो अपनी राय कमेंट बॉक्स में रखना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर और मिलते हैं। एक वीडियो और आने वाली है नेशंस लीग की, तैयार रहना, चैनल को सब्सक्राइब करके, ओके।